Assalamu alaikum everyone. So in this video we are going to do primary biliary cholangitis, ठीक है, या हम उसको primary biliary cirrhosis भी कह सकते हैं, ठीक है। अब जो primary biliary cirrhosis होता है ना, इसमें क्या होता है कि हमारे पास ऑटो एंटीबॉडीज़ बनती हैं, ठीक है, और ऑटो एंटीबॉडीज़ क्या करती हैं, डिस्ट्रक्शन करती हैं इंट्राहेपेटिक बाइल डक्ट की, ठीक है। जो लिवर के अंदर जो हमारे पास बाइल डक्ट वाला पोर्शन होता है ना, ठीक है, तो उसको आप उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। क्या है, auto immune granulomatous destruction of the intrahepatic bile duct, ठीक है, ग्रैनुलोमेटस डिस्ट्रक्शन हो रही है, ठीक है। अब इसमें जो है हमारे पास ऑटो एंटीबॉडीज़ बनती हैं ना, तो ऑटो एंटीबॉडीज़ में हमारे पास 85% केसेस में एंटी माइटोकॉन्ड्रियल एंटीबॉडी बनती हैं, ठीक है, लेकिन इसके अलावा एंटी न्यूक्लियर भी बन सकती हैं, एंटी जो स्मूथ मसल एंटीबॉडी, ये सारी चीज़ें भी बन सकती हैं, ठीक है। तो क्या है, इनिशियली हमारे पास इंट्राहेपेटिक बाइल डक्ट के अगेंस्ट जो है वो हमारे पास ऑटो एंटीबॉडीज़ बनेगी, ग्रैनुलोमेटस डिस्ट्रक्शन होगी, ठीक है, और जो एंटीबॉडीज़ बन रही हैं वो एंटी माइटोकॉन्ड्रियल एंटीबॉडीज़ बन रही हैं, ठीक है। अब पेशेंट जब आपके पास आएगा primary biliary cholangitis का, ठीक है, या primary biliary cirrhosis भी कह सकते हैं, ठीक है, तो पेशेंट को क्या होगा, ठीक है, देखो पेशेंट में हमारे पास एक तो फटीग के साथ आएगा, ठीक है, फटीग के साथ आएगा, प्रूराइटिस होगा, उसकी स्किन में इचिंग हो रही होगी, खारिश होगी, ठीक है। इसके अलावा उसको जो है ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस की फीचर्स आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब फटीग जो होता है वो तो बड़ा नॉन स्पेसिफिक सा फीचर है, ठीक है। अब प्रूराइटिस जो है ये स्पेसिफिक फीचर है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूंगा कि प्रूराइटिस क्यों होता है, ठीक है, बट फॉर now आप ये देख लो कि हमारे पास इसमें क्या होता है, इंट्राहेपेटिक बाइल डक्ट होता है ना, उसकी ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, ठीक है। अब इंट्राहेपेटिक बाइल डक्ट की जब ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी ना तो उससे ड्रेनेज नहीं होगी, जब वो ड्रेनेज उसकी नहीं होगी तो वो हमारे पास ड्यूडेनम में सिक्रेट नहीं होगा, जिसकी वजह से डाइजेशन हमारी ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो पहली बात तो ये हो गई, ठीक है। अब जो हमारे पास बाइल सिक्रेशंस होनी थी ना, जो हमारे पास जो है वो बाइल डक्ट के ज़रिए हमारे पास ड्यूडेनम हो, फिर उसके बाद वो फूड की डाइजेशन हो, वो सारा कुछ करना था, वो नहीं होगा। तो जो बाइल होगा ना, बाइल सॉल्ट्स वगैरह, ठीक है, तो वो हमारे पास जो है ना, वो हमारे पास सीरम में जाना शुरू हो जाएंगे, ठीक है, सीरम में जाएंगे। इसके अलावा फिर वो स्किन में भी एक्युमुलेट होना शुरू हो जाएंगे। उस स्किन में जब उनका लेवल ज़्यादा हो जाएगा ना, बाइल एसिड्स का लेवल, ठीक है, तो उसकी वजह से पेशेंट को जो है वो इचिंग होगी, स्किन में प्रूराइटिस होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो मैंने आपको बता दिया कि इस पेशेंट में जो आपकी पहले प्लाज्मा में जाएगा, ब्लड में जाएगा और फिर आपके स्किन में एक्युमुलेट होगा बाइल एसिड्स, जिसकी वजह से पेशेंट में प्रूराइटिस होगा, ठीक है। दूसरा ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस है, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में क्या होता है कि आपका जो अनकंजुगेटेड बिलिरुबिन होता है वो कंजुगेटेड में तो कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन बॉडी में अब ऑब्वियसली वो जाना है उसने ड्यूडेनम में, अब वो नहीं जा पाएगा। अल्टीमेटली क्या होगा, पेशेंट में ये कंजुगेटेड बिलिरुबिन का लेवल ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से पेशेंट की जो यूरिन होगी ना वो डार्क कलर यूरिन हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा उसके फीसेस जो होंगे वो पेल होना शुरू, पेल कलर के होंगे, ठीक है। अच्छा जी, अच्छा जी, ये वाला पॉइंट भी हो गया, ये वाला पॉइंट भी हो गया, ये वाला पॉइंट भी हो गया, ठीक है। दूसरी बात यह है ना कि इसमें पेशेंट में जेंथोमास भी बनना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। अब जेंथोमास पेशेंट में क्यों बनना शुरू हो जाएंगे ना, क्योंकि इसी बाइल एसिड्स का काम होता है कि ये फैट्स की ब्रेक डाउन करें, ठीक है। अब फैट की ब्रेक डाउन नहीं होगी, ठीक है, और प्रॉपर उसकी जो है वो वो नहीं होगी तो बॉडी में कोलेस्ट्रॉल की डिपोजिशन होना शुरू हो जाएंगी, तो हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया हो जाएगा और पेशेंट में जेंथोमास आईलिड पे आपकी कोलेस्ट्रॉल के डिपोजिशन शुरू हो जाएंगे, जेंथेलिस्मास भी कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा पेशेंट जो है उसको उसका जो है ना इंटेस्टाइन में हमारे पास जो बाइल सॉल्ट्स होते हैं, बाइल एसिड्स होते हैं ना, इनका बेसिकली काम क्या होता है कि जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं ना उनकी हमारे पास एब्जॉर्प्शन करवाना इसका काम होता है, ठीक है। अब एब्जॉर्प्शन नहीं होगी तो ए डी ई के की पेशेंट में डेफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक है। तो ए डी ए ई के जो विटामिन्स होते हैं उसकी डेफिशिएंसी की वजह से जो जो चीज़ें होती हैं उसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। और दूसरा फैट भी आपका एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, ठीक है। एब्जॉर्ब नहीं, जो मतलब जो आप खाते हो तो वो तो अम, अम, मतलब जो फीसेस में आके वो निकल जाता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली पेशेंट में स्टेटूरिया, उसकी फीसेस जो है ऐसे बल्कि फीसेस होना शुरू हो जाएंगी, ठीक है, फ्रॉथी हो जाएगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अच्छा जी, अब इसके आते हैं इन्वेस्टिगेशन पे ना। तो इन्वेस्टिगेशन में आप क्या करते हो, देखो सबसे पहले आपने लिवर फंक्शन टेस्ट करवा लिया है, ठीक है। अब लिवर फंक्शन टेस्ट जब आपने करवाया है ना तो इसमें आपको क्या मिला है, कंजुगेटेड बिलिरुबिन का लेवल ज़्यादा मिला है, ए एस टी का लेवल भी ज़्यादा मिला है, ए एल टी का लेवल भी ज़्यादा मिला है, ठीक है। इसके अलावा आपका बाइल डक्ट इन्वॉल्व है, ठीक है। बाइल डक्ट इन्वॉल्व है तो उसकी वजह से आपका जो ए एल पी है ना वो भी रेस्ड होगा, ठीक है, क्योंकि बाइल डक्ट की हमारे पास जो है वो ग्रेनुलोमेटस डिस्ट्रक्शन हो रही है, ठीक है, इंट्राहेपेटिक बाइल डक्ट की हो रही है लेकिन स्टिल बाइल डक्ट की हो रही है, ठीक है। लेकिन ए एल पी इतना ज़्यादा नहीं होता लेकिन स्टिल ज़्यादा होता है, ठीक है। लेकिन जो हमारे पास प्राइमरी स्क्लेरोसिंग कोलेंजाइटिस होते हैं ना तो फिर उसमें एल पी बहुत ज़्यादा हो जाता है क्योंकि उसमें इंट्रा और एक्स्ट्रा हेपेटिक बाइल डक्ट दोनों इन्वॉल्व होते हैं ना, ठीक है। तो आपने जब एल एफ टी किया तो आपका कंजुगेटेड बिलिरुबिन का लेवल भी ज़्यादा है, ए एस टी, एल टी और एल पी ज़्यादा है, ठीक है। इसके अलावा आपको हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया है, ठीक है। आप सीरोलॉजी करोगे जिसमें एंटी माइटोकॉन्ड्रियल एंटीबॉडी और बाकी सारी भी मिलेंगी, ठीक है। अल्ट्रासाउंड करोगे जिसमें ऑब्स्ट्रक्शन होगी, ठीक है। और पहले तो ऐसे फॉर एग्जांपल मैं ये कहता हूँ कि ये हमारे पास बाइल डक्ट है, ठीक है। अब इस जगह में ऑब्स्ट्रक्शन हो गई है, ठीक है, ये जगह ऑब्स्ट्रक्ट हो गया तो यहाँ से आना था, ठीक है। अब यहाँ से तो वो फ्लो नहीं हो पाएगा तो अल्टीमेटली ये जगह जो है वो डायलेट हो जाती है, ठीक है। तो ऑब्स्ट्रक्शन होगी और डायलेटेड इंट्राहेपेटिक बिलियरी चैनल्स होंगे, ठीक है। और बायोप्सी वगैरह भी करवा लोगे कि कोई कैंसर वगैरह तो नहीं है, ठीक है। जो सीरोलॉजी की है आपने जो है वो वो देखा है, एल एफ टीज़ किए हैं, इसके अलावा हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया अल्ट्रासाउंड वगैरह करा लिया है, ठीक है। अब इसमें आपने मैनेजमेंट क्या करनी होती है, ठीक है। देखो मैनेजमेंट में ना ऑब्वियसली हमारे जो बॉडी में बाइल एसिड्स जो होते हैं, एक तो बाइल एसिड्स जो होते हैं वो हमारे पास स्किन में जाके एक्यूमुलेट हो गए। क्यों एक्यूमुलेट हो गए? क्योंकि वो जो है आपकी उनके चैनल चैनलिंग का जो सिस्टम था ना वो नहीं हो पा रहा, ठीक है। मतलब वो आपके इंटेस्टाइन तक जाते नहीं है, उसका जो काम होता है डाइजेशन वगैरह का और एब्जॉर्प्शन वगैरह का वो नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो आप आप क्या करते हो ना कि आप कुछ ऐसी चीज़ दे देते हो जो आपके बाइल एसिड्स को रिप्लेस कर लेते हैं, ठीक है। मतलब कि जो बॉडी में आपकी बाइल एसिड्स की एक्यूमुलेशन हो रही थी ना वो नहीं होगी, ठीक है। तो बाइल एसिड्स का काम भी हो जाएगा, जो हमारे पास जो ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह थी, जो हमारे पास ड्रेनेज प्रॉपर नहीं हो रही थी, जो फ्लो नहीं हो रहा था, वो भी इंप्रूव हो जाएगा। उसके अलावा आपकी जो एक्यूमुलेशन हो रही थी बाइल एसिड्स की वो भी नहीं होगी, ठीक है। तो इसमें आप क्या देते हो, अर्सो डीऑक्सीकोलिक एसिड देते हो, ठीक है, और ऑप्टिकोलिक एसिड देते हो। अर्सो डीऑक्सीकोलिक एसिड हो गया, ठीक है, और ऑप्टिकोलिक एसिड हो गया, ठीक है। ये दोनों आपके बाइल एसिड रिप्लेसमेंट्स हैं, ठीक है। अब अर्सो डीऑक्सीकोलिक एसिड जो होता है आप 13 टू 15 एम जी पर के जी पर डे देते हो, ठीक है। इसके अलावा आप कुछ इम्यूनोसप्रेसेंट्स भी देते हो जिसमें आपका एज़ाथायोप्रिन हो गया, सिक्स मार्केप्टोप्यूरिन हो गया, ठीक है। और लास्ट थिंग जो है वो आप लिवर ट्रांसप्लांट कराते हो, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था ना कि पेशेंट में एक तो हम लोगों ने जो ऑब्स्ट्रक्शन थी तो उसके लिए हम लोगों ने ट्रीटमेंट की है जिसमें हम लोगों ने बाइल एसिड रिप्लेसमेंट दे देनी है, ठीक है, और इम्यूनोसप्रेसेंट और लिवर ट्रांसप्लांट करवा लेना है, ठीक है। अब पेशेंट में स्किन का मसला है, स्किन का मसला बाइल बाइंडिंग रेजिन्स होते हैं जिसको कोलेस्टेरामीन देते हैं, ठीक है, कहते हैं, ठीक है, ये दे देंगे। इसके अलावा रिफैम्पिसिन दे देंगे, naltrexone which is the antagonist of the opioids, ठीक है, वो दे दोगे, और प्लाज्मा फेरेसिस कर लोगे जिसकी वजह से आपकी जो ब्लड है प्लाज्मा में जो बाइल एसिड्स का लेवल ज़्यादा है वो बराबर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा पेशेंट में माल एब्जॉर्प्शंस भी होती हैं, विटामिन ए की कमी होती है, नाइट ब्लाइंडनेस हो सकती है पेशेंट में, विटामिन डी की कमी होती है, ऑस्टियोपोरोसिस हो सकती है, के की ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। तो इसके लिए आपने विटामिन रिप्लेसमेंट देने हैं और पेशेंट को अगर ऑस्टियोपोरोसिस और बोन डिजीज़ हो गई तो कैल्शियम, विटामिन डी थ्री और बिस्फॉस्फोनेट्स वगैरह देते हो, ठीक है। That's it, we are done with it. Thank you, जज़ाकल्लाह खैर।